नमस्कार, हिमाचल पुलिटिन में आपका स्वागत है, पेश हैं आज के समाचार परिवार पैंशन भोगियों को 1 जनवरी 2016 से संशोधित पैंशन व परिवार पैंशन सुनिष्चित होगी, इसके अजरिकत एक जनवरी 2016 से 31 निसंबर 2021 के मध्य सेवा निवरित हुए लगभग 43,000 करमचारियों को संशोधित पैंशन और ग्रैटरिटी भी मिलेगी, अब 1 जन मट्री मंडल ने एक प्रदेश सरकार ने पैंशन भोग्यों को अंत्रिम राहत के रूप में पहले ही 1450 करोड 44 लाग रुपे प्रदान किये हैं मंट्री मंडल ने हिमाश्र प्रदेश विधान सभा में राज्यपाल के अभिभाशन को भी अपनी स्विक्रिती प्रदान की प्रदेश में COVID-19 की स्थिती की समिक्षा करते हुए राज्य मंट्री मंडल ने प्रदेश में 17 फरवरी 2022 से सभी शेक्षनिक संस्थानों को खोलने का निर्ने लिया मंट्री मंडल ने हिमाश्र प्रदेश अगनी शमन सेवा में हिमाश्र प्रदेश करमजारी चैन आयोग के माध्यम से अनुबंध आधार पर उप अगनी शमन अधिकारी के आठ पद्स रिजट कर उन्हें भरने की स्विक्रिती प्रदान की बैठक में कांगडा जिला के धीरा, चंबा जिला के भटियात और मंडे जिला के रिवालसर में तीन नए उप अगनी केंद्र खोलने तथा शिमला जिले के चटगाउं, हमिरपोर जिले के भोरंच और अटल चनल रोहतां के साउथ पोर्टल में तीन नए फाइर पोस्ट ख तथा प्रतिक नव गठित फाइर पोस्ट के लिए लिडिंग फाइर मैन का एक पद फाइर मैन की बारह पद और चालक व पंप ऑपरेटर के चार पदों का स्रिजन कर उन्हें भरने को मन्जूरी प्रदान की है। इसके अतिरिक्त इन प्रतिक उप अगनी केंद्रों के लि प्रतिक में के नौर जिला में जलशक्ती मंडल रिकॉंग्पियों के तहत सांगला में जलशक्ती उप मंडल खोलने के अत्रिक्त कडशम में नया जलशक्ती अनुभाग खोलने का निर्ने लिया गया। इन कार्यालियों के सुचारू संचालन के लिए विभिन श्रेणों के इस मंडल के तहट नए अनुभाग के स्रिजन और इस कार्याले के संचालन के लिए विभिन श्रेणियों के 21 पदों के स्रिजन को मंजूरी दी। बैठक में जल्शक्ती मंडल नंबर दो कुल्लो को करमचारियों सहित शम्शी से लाजी स्थानांतित करने का भी निरने लिया गया। केंद्रों में स्वास्थे केंद्र करने का निरने लिया गया तथा इन केंद्रों के संचालन के लिए विभिन श्रेणियों के 16 पदों को स्रिजद कर भरने का निरने लिया गया। बैठक में जिलाला हुल्सपिती के समुदाइक स्वास्थे केंदर काजा को नागरिक अस्पताल में सरुनरत करने तथा कीमो में स्वास्थे उपकेंदर खोलने का नर्ने लिया गया। मंत्री मंडल ने त्वरित देखफाल की आविशक्ता वाले मरीजों को निशुल्क परिवहन सेवा प्रदान करने के लिए राश्टिये एम्बूलेंस सेवा एक सो आठ के तहट पचास अतिरिक्त एम्बूलेंस खरीदने तथा संचालन को मन्जूरी प्रदान की। प्राइविट लिमिटेड के मध्यर नई केंद्रिय प्राहुजित यूजना फाइनसिंग फैसिलेटी अंडर एग्रिकल्चर इंफास्ट्रक्चर फंड के तहत पर यूजना प्रबंधन इकाई की स्थापना के लिए सिंगल रिसोर्स कंसल्टेंसी की भरती के लिए समझोत अग्यापन का प्रारूप तयार करने को स्विक्रिती प्रदान की। 2022 से अधिसूचित करने का नेर्नेलिया। मंच्री मंडल ने उना जिला के जीतपूर बहेडी में आईजी इथनॉल प्लांट स्थापित करने के लिए हिंदुस्तान पेट्रॉलियम कॉर्पोरेशन को एक रुपया प्रतिवर्ग मिटर पट्टा धर पर भूमी आबंटित कर अनुमति प्रदान की। मंच्री मंडल ने बिलासपूर जिला के घंडालवी में डिग्री कॉलेज खोलने का निर्ने लिया। 97,431 लोगों की जान्च की जा चुकी है जिनमेंसे 41,16,827 सेंपल की जान्च नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल 2,80,275 लोगों में कोरोना वाइरस की संक्रमण की पुष्टी हुई है। जिनमेंसे 2,73,094 लोग इस बिमारी से ठीक हो चुके हैं और 3,094 वेक्ती उप्चाराधीन है। हिमाचल पुलिचन देखने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल IPR हिमाचल, फॉलो करें ट्विटर आट DPRHP, लाइक करें फेस्बुक पेज, इन्फरमेशन और पब्लिक रलेशन्स डेपार्टमेंट हिमाचल प्रदेश, विजिट करें वेबसाइट www.himashalpr इस संक में इतना ही कल फेर होगी मुलाकात, दीजे इजाजत, नमस्कार